जी मैं हूँ BS और आप देख रहे हैं BS Films Production और इस लेक्चर में आपको मिलने वाले हैं यूट्यूब सब्सक्रिप्शन बटन और यूट्यूब ओपनर टेंप्लेट्स जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं जब आप डाउनलोड करेंगे आपके पस कुछ इस तरह से एक फाइल आए जो के आपको एक्स्ट्रेक्ट करनी है 7-zip से मैं इसके उपर राइट क्लिक करता हूँ मैं 7-zip से इसको एक्स्ट्रेक्ट कर रहा हूँ यह फोल्डर एक्स्ट्रेक्ट होके आगया इसको मैं उपन करता ह मैं यहां से आपको manually replace करके भी दिखा देता हूँ, यहां से mc partition को open करेंगे और user file के अंदर जाएंगे, यहां जो अपनी window का profile name रखा था उस name से एक folder मिल गाएगा, इस folder को हम open करेंगे, तो यहां पे आपको कोई app data नाम का folder नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि मैंने यहां से hidden file को show नहीं किया, आपने यहां से hidden file को show कर लेना है, तो यह आप देख सकते हैं, app data नाम का folder show हो गया, इसको open करेंगे, यहां से roaming को open करेंगे, और second number पे adapt का folder दिखाई दे रहा है, इसको open करेंगे, और यहां से common को open करेंगे, और यह finally आपको motion graphic templates name से एक folder मिल गया है, इसको open करेंगे, इसके अंदर आपने इस folder को copy कर देने, मैं यहां पर copy करके, यहां पर paste और यह आप देख सकते हैं, हमारा यह folder copy हो गया, अब मैं अगर Premiere Pro को open करता हूँ, मैं यहां से new project कर लेता हूँ, यहां से मैं कुछ files को select कर लेता हूँ, और create replace, तो यह आप देख सकते हैं, हमारी वीडियो timeline के उपर आगी, और इसके अंदर आपको essential graphic का panel नहीं दिखाई दे रहा, अगर आपके पास भी नहीं दिखाई दे रहा तो आप यहां से window के उपर आएंगे, और यहां पर essential graphic के उपर check mark लगाएंगे, जैसे ही आप check mark लगाएंगे तो इस side पे essential graphic का एक panel show हो जाएंगे, इसके उपर cursor लाके mouse से wheel को scroll करेंगे, तो यह आप देख सकते हैं, हमारे पास subscription button बने हुए आगे, आपको just पकड़ के इसको ऐसे drag and draw करना है, अपनी timeline की एक layer के उपर, तो यह कुछ इस तरह से कुछ seconds के अंदर load हो जाएगा, तो यह देखें यह पूरी screen के उपर आगया, बलगे screen से भी कुछ इसका size बड़ा लग रहा है मुझे, तो इसको clear करने के लिए आप अपने effect control के अंदर आएंगे, और effect control के अंदर आपको first number पे position को option मिल जाता है, जिसे आप अपनी position को आगे पिछे कर सकते हैं, anchor person को हिला सकते हैं, और second number पे आपको scale मिल जाएगा, scale के उपर लाग, उसके इलावा आपके पास एक और भी method होता है, कि इसके उपर आप cursor लाएंगे, तो automatically यह से पकड़के आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं, और यहां से इसको scale के साथ छोटा कर लेता हूं, और इसकी position को किसी भी जगां पे इसको आप drag and draw कर सकते हैं, यहां से position को select करके मैं इसको फिलाल इदर कर देता हूं, हम इसके name को change करना चाहते हैं, for example, मैं यहां पर BS films production कर देता हूं, और essential graphic panel के अंदर कहीं पर भी mouse से left click कर देता हूं, तो यह आप देख सकते हैं, इसके अंदर text change हो गया है, बट production आदा आ रहा है, इसके कुछ words cut गए हैं, तो इसको clear करने के लिए आपको इसके अंदर थोड़ा नीचे आएंगे, यहां पर आपको इसके scales मिल रहें, तो यह text का scale है, और यह इसके x point को हिलाएगा, और यह इसके y point को हिलाएगा, और यह name scale है, इससे हम name को जो है, वो कर सकते हैं, छोटा बड़ा, यह देख रहें, और इसको मैं थोड़ा सा उपर करना चाहता हूँ, तो y scale यह है हमारा, तो मैं y scale को थोड़ा सा, यह x scale क्या होता है, y scale क्या होता है, यह मैंने जो premiere की training की videos upload की हैं, अगर आपको इनके बारे में knowledge नहीं है, आप वहाँ जाकर premiere training की videos देख सकते हैं, फिर आपको यह proper समझ में आ जाएगा, यहां से हम किसी opener को रख लेते हैं, मैं यहां से opener को लाकर यहां पर छोड़ता हूँ, तो आप देख सकते हैं, इसका scale काफी जादा बड़ा आ रहा है, मैं यहां से scale को थोड़ा कम कर लेता हूँ, यह लेकिन, यह ऐसे हो गया, तो इसको मैं थोड़ा सा return यहां पर fit कर लेता हूँ, और उसके बाद added page के अंदर आएंगे, यहां पर हम कुछ भी name change कर सकते हैं, उसके इलावा यह काफी जादा बटन है, आप इसको ऐसे drag and draw करके चेक कर सकते हैं, अपनी वीडियो के अंदर कहीं पर भी लगा सकते हैं, no problem, ऐसे इसको scale कर सकते हैं, ओपर नीचे करने के लिए, यह और है, वैसे इसको पकड़के इधर उधर करेंगे तो यह नहीं हो, आपको यहां से इसको position को select करना पड़ेगा, फिर आप पकड़के इसको जहां मर्जी है drag and draw कर सकते हैं, link जो है description के अंदर मिल जाएगा, वहां से आप download कर सकते हैं, और रार फाइल के उपर किसी किसम का कोई password नहीं लगा हुआ, आप जस्ट इसको seven zip से extract कीजिए रहाएं, ओके, अलाहफीज,